नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। और koneru humpy ने भारत के लिए पहली जीत दर्ज करी है यहाँ पे। और India NATIONS CUP में, Online nations cup में India ने अभी फोर्थ रैंक हासिल कर रखी है। China इस टाइम पे लीड कर रहा है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख सकते हैं। USA सेकंड नंबर पे है, rest of the world third पे है, India और Russia फोर्थ और फिफ्थ पे है। थर्ड और फोर्थ पोजीशन पे Rest of the World और India ने पॉइंट शेयर कर रखे हैं साथ में, और Russia और Europe फिफ्थ और सिक्स पे हैं। चलिए बिना किसी देरी के koneru humpy वाला गेम देखते हैं। दोस्तों ये game Koneru Humpy versus Zatonskih Anna के बीच में है, जिनकी रेटिंग है टू फोर टू ज़ीरो और koneru Humpy two five eight six rating के साथ में है। और गेम की शुरुआत हुई ई फोर के साथ में, उसके बाद में E five, knight F three, knight C six, और इसके साथ में अभी तक ओपन गेम है, और नाइट सी थ्री और नाइट एफ सिक्स। तो यहाँ पे फोर नाइट गेम स्टार्ट हो गया है। और अगर आप नोटिस करें तो ये ओपनिंग बहुत ही ज़्यादा आजकल खेली जा रही है। इसमें ब्लैक पीसेस के साथ में koneru humpy खेल रही थी और वाइट पीसेस के साथ में Anna Zatonskih खेल रही थी। उसके बाद में डी फोर आया break, then E X D four, knight से कैप्चर, then night से कैप्चर के बाद बिशप टू बी फोर। ये पिन कर रहा है एक्चुअली में इस वाले नाइट को, सी थ्री वाले नाइट को। So simply knight X C six, then B X C six, bishop to D three and then double zero double zero by both sides. And इसके बाद में डी फाइव ताकि सेंटर को चैलेंज किया। इसके बाद में ई फाइव करके भी खेला जा सकता है दोस्तों, लेकिन अगर ई फाइव करके अगर आप गेम को आगे कंटिन्यू करते हैं वाइट के साइड से, then simply knight to G four के बाद में आपको पोजीशन देखेंगे तो आप स्ट्रक्चरल डैमेज हो जाएगा, क्योंकि इस पॉन को बचाने के लिए आपको कहीं ना कहीं एफ फोर खेलना पड़ेगा, जो कि के किंग साइड वीकनेसेस क्रिएट करेगा। सो उससे बचने के लिए सिंपली इस पॉन को कैप्चर ना करके वाइट ने खेला बिशप टू डी टू, और इसी के साथ में गेम की पहली नोवेलिटी आ गई। इससे पहले ये कभी नहीं खेला गया था, तो ये bishop to D two novelty है। इसके बाद में वाइट ने रिप्लाई किया रूक टू बी एट के साथ। अब देखेंगे तो ये पॉन पे कहीं ना कहीं नज़र है ब्लैक की। Then simply rook to E one, rook to E eight, A three by white, and अब बिशप पे थ्रेट है तो बिशप को वापस से टेक बैक किया डी सिक्स वाले स्क्वायर पे, and then bishop to G five. अब ये क्वीन को पिन कर रहा है इस नाइट के साथ में, सो ये नाइट आगे पुश नहीं हो सकता कहीं भी, और कहीं ना कहीं आगे थ्रेट है एफ फोर और उसके बाद में सिंपली ई फाइव वाला, तो उसको बचाने के लिए। और यहाँ पे देखें तो दोस्तों आप इस पॉन को कैप्चर भी कर सकते हो, बट वाइट के ब्लैक के प्रोस्पेक्टिव से इतना सही नहीं है इसको कैप्चर करना। तो सिंपली बेस्ट मूव था डी फोर, और ब्लैक ने रिप्लाई दिया डी फोर के साथ में नाइट टू ए फोर। इस नाइट को भी बच लिया और साथ के साथ में ये पॉन भी सपोर्ट हो रहा है इसके साथ में। Then simply H six. अब एच सिक्स के साथ में इस बिशप के ऊपर थ्रेट है कि आप या अपनी पोजीशन को क्लियर कीजिए, या तो इस नाइट को कैप्चर कीजिए या फिर इस स्क्वायर को वैकेट कीजिए। और ऐसा हुआ कि इस डायगोनल को वाइट ने नहीं छोड़ा और ना ही नाइट को कैप्चर किया, simply bishop to H four खेला। इसके बाद में सी फाइव वाइट ब्लैक के साइड से, then B three, rook bishop to B seven and then queen to F three and then G five. अब ये पिन किसी भी तरह का आगे ना रहे, इसके लिए जी फाइव खेल के बिशप को वहाँ से वेकेट करवा दिया स्क्वायर को, and then bishop to G three and then C four, एक गुड मूव ब्लैक के साइड से। अब इसके बाद में अगर आप जैसे बिशप करके कैप्चर करके इसको खेलना चाहते हैं तो दोस्तों इस वाले केस में आप ये वाले पॉन से अपना बिशप का सपोर्ट हटा रहे हैं और ये तीन सपोर्ट के साथ में आप इसको कैप्चर कर सकते हैं और इसको कैप्चर भी किया bishop X B E four के साथ, then queen to D one and then bishop capture, pawn captures G three and then queen to D six. अब इसके बाद में ब्लैक वाइट ने रिप्लाई दिया queen to D two and then king G seven, knight to B two and then bishop to A eight, bishop to D three and then rook capture, queen capture, rook to E eight, queen to D two and इसके बाद में क्वीन डी फाइव। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों चेकमेट का थ्रेट लगा हुआ है, अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पे चेकमेट का थ्रेट लगा हुआ है। इसको बचाने के लिए सबसे बेस्ट मूव होता है बिशप टू एफ वन, जबकि वाइट ने खेला एफ थ्री। एफ थ्री यहाँ पे एक ब्लंडर है, ब्लंडर ऐसे कि ये पोजीशन के साथ में इन्फीरियर मूव है, क्योंकि इसके बाद में जी थ्री पे अगर आप देखेंगे तो ये वाला स्क्वायर वीक हो चुका है और अगर आपको इसको बचाना है तो कहीं ना कहीं आपको क्वीन को उसी साइड रखना पड़ेगा या किसी तरह के। देखिए यहाँ पे अगर आप नोटिस करें तो आपके पास में वाइट के साइड में कोई डार्क कलर बिशप भी नहीं है, तो इसको बचाने के लिए या तो नाइट लेके आना पड़ेगा, नाइट काफ़ी दूर है, और अगर आप क्वीन को लेके आते हैं तो ये कहीं ना कहीं क्वीन को बांध देती है पूरे गेम में। तो इसके बाद में सिंपली जी फोर, अगर आप यहाँ पे इसको कैप्चर करते हैं देन काफ़ी डैमेज आ रहा है, जैसे कि अगर कैप्चर करते हैं तो करके देखते हैं, अगर आप इसको कैप्चर करते हैं देन नाइट से कैप्चर करने के बाद में आप देख सकते हैं कि क्वीन एच फाइव के बाद में चेकमेट के थ्रेट लगे हुए हैं। आगे कुछ इस तरीके से फॉलो होएगा जैसे queen H five then queen to H two check, और अगर किंग यहाँ पे मूव होता है देन चेकमेट के थ्रेट लगे रहेंगे, क्योंकि ये इस पूरी ई फाइल रूक के द्वारा रोकी गई है। तो यहाँ पे कैप्चर ना करके रूक टू एफ वन खेला, उसके बाद में pawn capture F three, rook capture F three और उसके बाद में क्वीन टू एच फाइव। यहाँ पे दोस्तों क्वीन एच फाइव एक अच्छा मूव नहीं है, बजाय क्वीन एच फाइव के जो खेलना चाहिए था वो था नाइट जी फोर। अगर आप नाइट जी फोर करके इस गेम को आगे कंटिन्यू करते हैं ब्लैक के प्रोस्पेक्टिव से, अगर Koneru Humpy knight to G four करके खेलती देन उसके बाद में रूक एफ फाइव का थ्रेट नहीं आ सकता, क्योंकि दोस्तों इसके बाद में simply rook to E one check, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्वीन से कैप्चर नहीं हो रही है। आप क्वीन से कैप्चर करते हैं then simply queen X G two checkmate का थ्रेट लगा हुआ है, तो आप क्वीन से चेकमेट क्वीन से कैप्चर नहीं कर सकते, आपको या तो रूक बीच में लेके आना पड़ेगा या बिशप को बीच में लेके आना पड़ेगा। अगर आप रूक बीच में लेके आते हैं then simply rook to E three, और उसके बाद में वापस से अगर आप वाइट अगर रूक टू एफ फाइव खेले तो रूक एक्स डी थ्री अगर इसको कैप्चर करते हैं देन आप देख सकते हैं कि इसमें ब्लैक विनिंग है। इसलिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले नाइट जी फोर खेलना चाहिए था बजाय के क्वीन एच फाइव के, क्योंकि क्वीन एच फाइव के बाद में प्रॉब्लम ये है कि रूक एफ फाइव आ रहा है और उसके बाद में आप इस स्क्वायर पे किसी तरह का कोई चेकमेट का थ्रेट नहीं लगा सकते, इसलिए सो क्वीन टू जी फोर। अब देख सकते हैं आप कि इस नाइट के ऊपर डबल थ्रेट है, तो इसको बचाने के लिए रूक बीच में लेके आया गया, रूक ई सिक्स, देन उसके बाद में rook to F four, queen G five, knight C four and then king to G eight, then उसके बाद में bishop to F five and then rook to E seven, rook X D four, queen C one check. और ये गेम की दूसरी बड़ी गलती गलती थी वाइट के साइड से, क्योंकि इसके बाद में किंग टू एच टू आ रहा है और देखिए दोस्तों रूक ई वन के बाद में चेकमेट लगी हुई है एच वन के स्क्वायर पे। इसको बचाने के लिए फोर्स है जी फोर खेलना। जी फोर खेलने के बाद में सारे मूव्स बहुत ही फोर्स आ रहे हैं और बहुत अच्छी वेरिएशन आ रही है, बट शायद koneru humpy उसे पकड़ नहीं पाई थी। Variation something like rook H one check और उसके बाद में किंग जी थ्री। इसके बाद में जो सही मूव था वो था क्वीन को जी फाइव वाले स्क्वायर पे खेलने का। अगर क्वीन को जी फाइव वाले स्क्वायर पे करके खेलती then queen to E one E two, queen H four check by black and then only move is this king to F four, क्योंकि ये पूरी डायगोनल बिशप ने रोक रखी है, आप देख सकते हैं। और इसके बाद में सिंपली रूक टू ई वन के बाद में वाइट के पास में खाली एक या दो ही स्क्वायर थे क्वीन को मूव करने के, और जैसे कि क्वीन को डी टू स्क्वायर पे मूव करने के बाद में नाइट एच फाइव पे दोस्तों चेकमेट लगी हुई है। ये चेकमेट का थ्रेट है सिंपल, तो आप ऐसे करके नहीं खेल सकते। सो सिंपली यहाँ पे queen G five best move था, बट शायद koneru humpy से वो मिस हुआ और इसके बजाय उन्होंने किंग जी सेवन कर लिया। इसके बाद में पोजीशन ऑलमोस्ट इक्वल हो गई थी। नाइट ई थ्री वाइट ने रिप्लाई दिया, rook E one, rook to D three ताकि नाइट को सपोर्ट किया जा सके, एंड देन उसके बाद में बिशप टू ई फोर एक बहुत ही अच्छा मूव। दोस्तों इस जगह पे आप बिशप से कैप्चर नहीं कर सकते, वरना नाइट कैप्चर के बाद में देखिए फॉक लग रहा है, क्वीन जा रही है, तो ऐसे करके तो नहीं खेला जा सकता। तो इसके बाद में सिंपली रूक को वहाँ से हटाया, सी रूक टू सी थ्री खेला गया। उसके बाद में queen A one Koneru Humpy ने जवाब दिया, और यहाँ पे दूसरी गलती फिर से गलती हुई वाइट के साइड से, रूक एक्स सी सेवन। इसके बाद में आप यहाँ पे पॉज करके देख सकते हैं कि करेक्ट वेरिएशन क्या आ रही है ब्लैक के साइड से। आई होप आपने देख लिया होगा और आपको पकड़ में भी आ गई होगी कि गलती किस तरीके से हुई है और सही मूव्स क्या आ रहे हैं इसके बाद। इसके बाद में rook to E five deadly है दोस्तों। यहाँ पे अगर देखें आप तो क्वीन किंग को भी थ्रेट कर रही है, चेक भी लग रहा है और साथ के साथ में रुक पे भी थ्रेट है और दोनों को बचाया नहीं जा सकता। और अगर आप सोच रहे हैं कि यहाँ पे क्वीन को बीच में लेके आए, जो कि गेम में भी हुआ, देन सिंपली ये क्वीन अब यहाँ पे पिन है, यहाँ पे क्वीन ही लूज हो रही है आफ्टर रूक एक्स ई थ्री, जो कि गेम में भी हुआ। और इसी के साथ में Anna Zatonskih ने रिज़ाइन कर दिया और ये भारत के लिए पहली जीत हुई। आ, मेरे ख्याल से आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।